आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे positive thinking क्या होती है और negative thinking क्या होती है और अनके अंदर differences किया है example के साथ आपको समझाऊँगा सबसे पहले समझाएं कि thinking क्या होती है thinking thought same concept है किसी चीज के बारे में कुछ ख्याल करना कुछ सोचना उसको थinking या thought बोलते है मैंने सोचा यार गाड़ी बोत acशी है मैंने सोचा या mobile बोत अच्छा है तो ये एक मेरी thought है मेरी एक thinking है मेरी एक सोच है इसको हम thinking thought बोलते है अब इम गतीव और होती है यह हमने negative thought या positive thought यह एक opinion होती है जो हम, खुद से ही decide करते हैं for example, कोई चीज जो मेरे लिए ठीक है मुझे बारे में positive thinking रखता हूँ वो किसी दूसरे के बारे में है कोई दूसरा उसके बारे में गलत negative thinking रखता है, like चोर के लिए चोरी करना ठीक है वो इसके लिए positive है पर मेरे लिए चोड़ी करना गलत है तो ये जो है हम thinking negative positive को हम explain नहीं कर सकते हैं कोई definition नहीं है इसकी हाँ हम एक चीज़ बता सकते हैं कि positive mindset के लोग कैसे सोचते हैं और negative mindset के लोग कैसे सोचते हैं positive mindset के लोग जोते हैं वो self oriented होते हैं तो कोई प्रॉब्लम आगी है तो उसका solution ऐसे निगालते है, वो उनकी decision making बहुत strong होती है, वो focused होते है, वो अपने emotions पे control करना जानते है, वो confident होते है, वो उनकी अंदर एक अपनी growth की capability होती है, वो अपने goal को achieve करना जाते है, वो उन्होंने जो चीज रिसाइड का लिए और उ तो बिल्कुल इसके opposite है, वो shy होते हैं, डरते हैं, fear होता है उसके अंदर, situation को लेके, बुरी situations बना लेते हैं, imagination करते हैं, अगर इस तरह हो गया, तो इस तरह हो गया, तो मैं गयातर होगा, मेरे साथ ही बुरा होता है, ठीक है, emotional control होता है, उनके उपर, limitations होती है, डर जाते है हैं, अपनी limitation में गयते हैं, hesitation में गयते हैं, decision making ने अच्छे से कर सकते हैं, उसके बाद problem को solving कर सकते हैं, give up कर देते हैं, उसी तरह positive thinking की, thinker की बात की जाए तो वो give up नहीं करेगा, वो जो मर्जी होगा, अचीव करके लेगा चीज़ों को